वैसे तो उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में अभी छह महीने अधिक का वक्त बचा है, लेकिन सूबे में सियासी सरगर्मियां तेज हो गई है। सत्तारूढ़ बीजेपी से लेकर विपक्ष तक गठजोड़ से लेकर अपने सभी कील और कांटे दुरुस्त करने में जुटा हुआ है। इसी क्रम में असदुद्दीन ओवैसी की AIMIM और ओमप्रकाश राजभर की सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी ने आगामी विधानसभा चुनाव एक साथ मिलकर लड़ने का ऐलान किया है। जानकार ओवैसी और rajbhar की पार्टी के बीच हुए गठबंधन को वोट कटवा के तौर पर देख रहे हैं। साथ ही इसे समाजवादी पार्टी के लिए नुकसान की बात भी कह रहे हैं। दरअसल AIMIM chief असदुद्दीन ओवैसी ने रविवार को कहा है कि उनकी पार्टी उत्तर प्रदेश में ओमप्रकाश राजभर की अगुवाई वाली सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी और कुछ अन्य छोटे दलों के फ्रंट भागीदारी संकल्प मोर्चा के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी। उन्होंने यह भी कहा है कि यूपी के प्रदेश अध्यक्ष ने पहले ही ऐलान कर दिया है कि पार्टी 100 सीटों पर उम्मीदवार उतारेगी। वहीं जानकारों के मुताबिक AIMIM के 100 सीटों पर चुनाव लड़ने से सबसे ज्यादा उन दलों को नुकसान होगा जो मुस्लिम वोटों पर दावा करती है, क्योंकि AIMIM सभी मुस्लिम उम्मीदवार ही उतारेगी। ऐसे में कहीं ना कहीं मुस्लिम वोट के बंटने का भी खतरा होगा, जिसका सीधा नुकसान समाजवादी पार्टी को हो सकता है। इतना ही नहीं, ओमप्रकाश राजभर की पार्टी भी पिछड़ों का वोट काटेगी। ऐसे में नुकसान बड़ी पार्टी जैसे सपा, बसपा और कांग्रेस को होगा। वोट बांटने का फायदा बीजेपी को मिल सकता है। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9NEWS के साथ।